हेलो एवरीवन, JAIDEVI COMPETITION CLASSES में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो देख लेते हैं आज के सेशन में हम देखेंगे आरआरबी रेलवे सुरक्षा बल RPF का पेपर देखते हैं दो सौ, दो हज़ार उन्नीस। दो हज़ार उन्नीस में किस तरीके का पेपर आया था हम ये देखेंगे। तो प्रीवियस ईयर हम करने जा रहे हैं आज RPF का। तो आप लोगों ने, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे सेशन को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग इसे अवश्य कर लें और हमारा बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आप लोगों को समय-समय पर हमारा नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे और आपको महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहें। तो चलते हैं, देख लेते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। तो आप लोग अपने दोस्तों के पास इसे शेयर अवश्य कर दें, जिससे उनके पास भी ये सेशन पहुंच सके और उनको भी इस सेशन का फ़ायदा प्राप्त हो सके। तो चलते हैं, देख लेते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। तो आज का हमारा पहला प्रश्न इसमें कौन सा हो जाएगा, तो ये सामने दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर एक है। क्वेश्चन नंबर एक हमारा क्या हो जाएगा, तो इसके बारे में देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे, सबसे कम भू क्षेत्र है। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे कम भू क्षेत्र वाला जो है द्वीप हो जाएगा। तो इसमें देख ले, इसमें देख लेना है कौन सा महाद्वीप जो है वो सबसे छोटा महाद्वीप हो जाएगा। तो इसमें आपको देखना है और बताना है। तो देखना क्या है, हम प्रीवियस कर रहे हैं तो ये सॉल्व पेपर है, तो आपको दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो इसमें हमारा सबसे बड़ा या सबसे छोटा कौन सा हो जाएगा, तो सबसे छोटा हमारा हो जाएगा कौन सा, ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर बी है जो ऑस्ट्रेलिया हमारा सबसे छोटा हो जाएगा। इसमें देख लेते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है और सबसे बड़ा महाद्वीप जो है वो एशिया महाद्वीप है। कौन सा है, एशिया महाद्वीप हो जाता है सबसे बड़ा। अब देख लेते हैं द्वीपों का क्षेत्रफल अवरोही क्रम में, मतलब उल्टे क्रम में है। तो सबसे बड़ा एशिया, उसके बाद में अफ्रीका, अफ्रीका के बाद में आएगा अमेरिका, अमेरिका के बाद में दक्षिण अमेरिका, फिर है अंटार्कटिका, फिर है यूरोप और सबसे लास्ट में है ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है और सबसे बड़ा है कौन सा है, तो एशिया महाद्वीप हो जाता है। जनसंख्या के आधार पर द्वीपों का अवरोही क्रम, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या रहती है कहाँ, तो एशिया में रहती है। दूसरे स्थान पर है अफ्रीका में, तीसरा है यूरोप का, चौथा है उत्तरी अमेरिका, पांचवा है दक्षिणी अमेरिका और छठा है ऑस्ट्रेलिया। तो सबसे कम जनसंख्या भी ऑस्ट्रेलिया में ही रहती है। चलते हैं, देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा कौन सा हो जाएगा, तो अगला प्रश्न हमारा ये है क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या है, भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत आती है। तो भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत आती है, तो इसमें संवैधानिक उपचारों का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और फिर है समानता का अधिकार। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है सी वाला। कौन सा है, सी वाला हमारा ऑप्शन इसमें सही है, स्वतंत्रता का अधिकार है जो इसके अंतर्गत हम भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हमारी मिलती है। ये मौलिक कर्तव्य हमारा या मौलिक अधिकार हमारा हो जाता है। तो भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता संविधान के अनुच्छेद 19 के तहत अभिव्यक्ति और आज़ादी के अंतर्गत आती है। अनुच्छेद 14 से 18 समानता का अधिकार है इसमें। अनुच्छेद 25 से 28, अनुच्छेद 25 से 28 धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार इसके अंतर्गत आता है और अनुच्छेद 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार इसके अंतर्गत आता है। तो ये हमने देख लिया है इन सभी के बारे में। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देख लेते हैं अगला प्रश्न। अनुच्छेद 32 रह गया था हमारा। अनुच्छेद 32 जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 के अंतर्गत आता है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अगला प्रश्न हमारा है क्वेश्चन नंबर तीन है। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर कामुक रचना के लिए प्रसिद्ध है? तो निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर जो है ये कामुक रचना के लिए प्रसिद्ध मंदिर है? खजुराहो मंदिर, मार्तंड सूर्य मंदिर, कामाख्या मंदिर और दिलवाड़ा का मंदिर। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा एक ही, कौन सा है? खजुराहो। खजुराहो में जो नग्न मूर्तियां हैं वो यही, इसीलिए क्या है ये कामुक मंदिर हो जाता है। तो कामुक रचना के आधार पर ये मंदिर हो प्रसिद्ध हो जाता है। नागर शैली में निर्मित खजुराहो का मंदिर अपने कामुक चित्रों के कारण विश्व प्रसिद्ध है। यह मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले, कहाँ है? मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। इस मंदिर का निर्माण चंदेल वंश के शासकों के द्वारा 950 से 1050 ईस्वी के मध्य कराया गया था। यह मंदिर भारतीय स्थापत्य कला के महत्वपूर्ण नमूनों में से एक हो जाता है। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर तीन कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर चौथा देख लेते हैं, थोड़ा जल्दी जल्दी देखेंगे। यदि तरल माध्यम में केवल पानी है तो मिश्रण को कहा जाएगा, क्या कहा जाएगा? परजीवी मिश्रण, गर्भ निरोधक मिश्रण, अत्यधिक यौगिक या समपार्श्विक मिश्रण। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, समपार्श्विक मिश्रण। तो हम जल्दी जल्दी देख बता रहे हैं आप लोगों को, आप लोग पढ़ना और इसे डीप तरीके से पढ़ना, ठीक है। तो क्या है संपार्श्विक या समांगी मिश्रण? ऐसे मिश्रण के किसी भी भाग या संगठन उसके किसी भी दूर भाग के संगठन के समान होता है, जिसके जिनके अवयवी कणों को अलग अलग नहीं देखा जा सकता। और जल के मानक, जल के नमक का विलयन विषमांगी मिश्रण क्या होता है? ऐसे मिश्रण के विभिन्न भिन्न भिन्न भागों का संगठन, भिन्न भिन्न भागों का संगठन एक दूसरे से भिन्न होता है और जिनके अवयवी कणों को, अवयवी कणों को अलग देखा जा सकता है, जैसे पानी में तेल का मिश्रण। ओके, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन हमारा इधर आ जाएगा, पांचवा क्वेश्चन। भारत का अधिकांश भाग किस मिट्टी से ढका हुआ है? तो भारत का अधिकांश भाग किस मिट्टी से ढका हुआ है? तो ये जलोढ़ मिट्टी है, जंकी रॉकी मिट्टी है, या फिर लाल मिट्टी है, या फिर काली मिट्टी हो जाएगी। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है जलोढ़ मिट्टी।
क्या है? भारत का अधिकांश भाग किस मिट्टी से ढका हुआ है? तो ये जलोढ़ मिट्टी से ढका हुआ है। भारत के अधिकांश भाग में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। यह अत्यंत उपजाऊ है। इसे जलोढ़ या काछरी मिट्टी भी कहा जाता है। यह भारत के लगभग 43 परसेंट भाग पर पाई जाती है और यह मिट्टी सतलज, गंगा, यमुना, घाघरा, गंडक, ब्रह्मपुत्र एवं इनकी सहायक नदियों द्वारा लाई जाती है। इस मिट्टी में कंकड़ नहीं पाए जाते हैं। ओके, अगला प्रश्न देख लेंगे। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प कबड्डी खेल से संबंधित हो जाएगा? तो ए के एफ आई है, ए आई के एफ है, फीफा है या बी सी सी आई है। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक ही है, ए के एफ आई का पूर्ण नाम है amateur kabaddi federation of India, जो कबड्डी खेल से संबंधित नियामक संस्था है। इसकी स्थापना सत्रह सौ वो क्या है उन्नीस सौ तिहत्तर सॉरी उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। इसका मुख्यालय जयपुर में है। या फीफा का संबंध फीफा का संबंध यद्यपि फीफा का संबंध फुटबॉल से और बीसीसीआई का संबंध क्रिकेट से हो जाता है। अगला प्रश्न देख लेंगे। अगला प्रश्न हमारा है क्वेश्चन नंबर सात। क्या है क्वेश्चन नंबर सात? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ पचासी, उन्नीस सौ पचास, अठारह सौ नवासी या उन्नीस सौ चौहत्तर। तो इसमें से हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस, तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है ऑप्शन नंबर एक, अठारह सौ पचासी। अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में हुई थी। इसके संस्थापकों में ए ह्यूम, दादा भाई नौरोजी आदि सदस्य शामिल थे, जिसमें व्योमेश चंद्र बनर्जी को प्रथम अधिवेशन का अध्यक्ष चुना गया था। कांग्रेस के पहले सत्र के में सभी प्रांतों बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग इसमें लिया था। ओके, अगला प्रश्न देख लेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक आणविक अखंड है? आणविक अखंड कौन सा है? क्लोरीन है, ऑक्सीजन है, सल्फर है या फिर आर्गन। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है ऑप्शन नंबर डी आर्गन। तो क्या है, निम्नलिखित में से एक आणविक अखंड है तो कौन सा है? आर्गन है। आर्गन एक रासायनिक तत्व है, इसका प्रतीक ए आर और परमाणु संख्या 18। यह एक निष्क्रिय गैस है जो आणविक रूप से अखंड है। वायु में, वायु में, वायु, <clears throat> क्या पृथ्वी के वायुमंडल में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बाद आर्गन 0.93% तथा तत्साथ तीसरी सबसे अधिक मात्रा वाली गैस हो जाती है। अगला प्रश्न देख लेंगे। इनमें से कौन, इनमें से कौन अंडमान निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है? तो कौन सा चैनल है? आठ बिंदु से, आठवें बिंदु से दस डिग्री क्रीक या चैनल या फिर डंक या संकारा रास्ता या कोको बे। तो इसमें हमारा दस डिग्री चैनल हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। दस डिग्री चैनल या चैनल जो है या जल संधि भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, छोटे अंडमान द्वीप समूह को कार निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है। आठ डिग्री चैनल जो है ये लक्षद्वीप और मालदीव को अलग करता है, जबकि भारत और श्रीलंका को पाक जलडमरू मध्य अलग करता है।
अगला प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर है दस, क्षय रोग या टीबी रोग, क्षय रोग या टीबी रोग के कारण होता है। तो कौन सा क्या कारण होता है? क्षय रोग और टीबी रोग का कारण कौन सा होता है? तो ये आपको देखना है और बताना है। तो इसमें प्रोटोजोआ है, कवक है, वायरस है या फिर बैक्टीरिया। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा डी, क्षय रोग या टीबी, टीबी का जो कारक है वो क्या है? बैक्टीरिया है। कौन है? बैक्टीरिया। क्षय और टीबी एक गंभीर संक्रामक और बैक्टीरियल बीमारी होने के वाली बीमारी है जो मुख्य रूप से फेफड़ों को प्रभावित करती है। यह आमतौर पर माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया के द्वारा के, के कारण होता है। ठीक है, यह संक्रमित व्यक्ति खांसने छींकने से फैलता है और ये विश्व क्षय दिवस जो है 24 मार्च को प्रत्येक प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है? क्वेश्चन नंबर 11 है, घर्षण के कारण, घर्षण के कारण एक दूसरे के संपर्क में दो सतहों की सापेक्ष गति होती है, शामिल हो रही है, बढ़ता है, कोई परिणाम नहीं है या फिर संघर्ष। तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे संघर्ष बोलते हैं। क्या बोलते हैं? संघर्ष। ओके, अगला प्रश्न देख लेते हैं। कोलेरू झील, कोले, कोलेरू झील के त्रिकोण में पाई जाती है। कोलेरू झील के त्रिकोण में पाई जाती है गंगा और महानदी, गोदावरी और कृष्णा, महानदी और गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है बी, गोदावरी और कृष्णा। कोलेरू झील जो है, ये कोलेरू झील गोदावरी और कृष्णा के त्रिकोण में पाई जाती है। कोलेरू झील भारत के अधिकांश आंध्र प्रदेश राज्य में कृष्णा जिले के मीठे पानी की एक झील है, जो कोलेरू झील गोदावरी और कृष्णा के त्रिकोण पर स्थित है। यह झील चिल्का झील व पुलिकट झील की तरह लेगून झील है। इसे वर्ष 1999 में भारत के वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत एक वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया था। 2002 में अंतर्राष्ट्रीय रामसर कन्वेंशन के तहत इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि में शामिल भी किया जा चुका है। अगला प्रश्न हमारा है, लोकसभा में कितने एंग्लो इंडियन सदस्य मनोनीत किए जा सकते हैं? तो कितने किए जा सकते हैं? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही है, ऑप्शन नंबर ए, क्या है? दो। क्या है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 331 के तहत राष्ट्रपति लोकसभा में दो सदस्यों को आंग्ल भारतीय समुदाय से नियुक्त करते थे, परंतु 104वां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस के द्वारा लोकसभा और राज्यसभा विधानमंडल में एंग्लो इंडियन के लिए सीटों का आरक्षण समाप्त कर दिया गया है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति वर्गों के लिए सीटों का आरक्षण अगले 10 साल तक बढ़ा दिया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, यदि किसी व्यक्ति को दोनों संसद भवन के लिए चुना जाता है, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। यदि किसी व्यक्ति यदि किसी व्यक्ति को दोनों सदनों दो, दोनों संसद भवन के लिए चुना जाता है तो उस व्यक्ति को घर के घर के वांछित हाल में के भीतर काम करने के बारे में सूचित किया जाना चाहिए। तीस दिन, दस दिन, चौदह दिन या फिर सत्रह या फिर सात दिन। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर हो जाएगा सही कौन सा? ऑप्शन नंबर बीस हो जाएगा दस दिन। दस दिन के भीतर जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा अड़सठ एक के अनुसार संविधान के अनुच्छेद 101 के अनुसार यदि कोई व्यक्ति को दोनों संसद भवन के लिए चुना जाता है तो उस व्यक्ति को सदन के वांछित हाल में या हर हाल में दस दिन के भीतर काम करने के बारे में सूचना देना पड़ेगा। देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न हमारा हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह। कोशिका के नाभिक का आविष्कार किसने किया था? कोशिका के नाभिक का आविष्कार किसने किया था? तो ये किसने किया? रॉबर्ट हुक ने, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, एंथोनी वान ल्यूवेनहॉक ने या रॉबर्ट ब्राउन ने। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है डी, रॉबर्ट ब्राउन। कोशिका के नाभिक की खोज स्कॉटिक वनस्पति शास्त्री रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, जबकि रॉबर्ट हुक ने वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ, वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ, वर्ष सोलह सौ पैंसठ, सॉरी, वर्ष सोलह सौ पैंसठ में कोशिका अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन एवं एंथोनी वान ल्यूवेनहॉक ने प्रोटिस्ट एवं बैक्टीरिया की खोज की थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अशोक स्तंभ कहाँ से स्थित है? अशोक स्तंभ कहाँ से स्थित है? तो इसके बारे में देखते हैं। सांची, सारनाथ, पाटलिपुत्र या फिर महरौली। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर बी सही है, सारनाथ। अशोक स्तंभ का अशोक स्तंभ सिंह कहाँ है? अशोक स्तंभ सिंह कहाँ है? तो ये सारनाथ में है। अशोक स्तंभ वाराणसी सारनाथ में स्थित है। अशोक स्तंभ का निर्माण सम्राट अशोक ने लगभग 250 ईसा पूर्व में करवाया था। इसमें चार शेरों चार शेरों चारों दिशाओं की ओर मुख किए हुए हैं। अशोक स्तंभ भारत सरकार का राष्ट्रीय प्रतीक भी है। यह चक्र धर्म चक्र का प्रतीक होता है या है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक लकड़ी की लुगदी पर रासायनिक प्रतिक्रियाओं द्वारा बनाया गया फाइबर है? पॉलिएस्टर, नायलॉन, बैग या फिर रेयान। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा कौन सा? रेयान। क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा एक लकड़ी की लुगदी पर रासायनिक प्रतिक्रियाओं द्वारा बनाया गया फाइबर है? तो रेयान। पुनर्जीवित सेल्यूलोज से निर्मित एक तंतु है, क्योंकि इसका उत्पादन प्राकृतिक रूप से मिलने वाले बहुलकों से किया जाता है। यह एक अर्ध कृत्रिम तंतु है। कपड़ा उद्योग में इसे कृत्रिम रेशम के नाम से भी जाना जाता है। रेयान लकड़ी की लुगदी पर रासायनिक प्रतिक्रियाओं द्वारा बनाया गया फाइबर है। इसे मिश्रित कपड़ा तैयार किया जाता है। अगला प्रश्न है, रियो पैरा ओलंपिक 2016 में पहली बार भारतीय महिला पैरा ओलंपिक पदक पदक की पदक विजेता दीपा मलिक ने कौन सा पदक जीता था? तो इसमें सोना, तांबा, कांस्य, तो इसमें रजत, तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा रजत पदक। रियो पैरा ओलंपिक 2016 में पहली बार भारतीय महिला पैरा ओलंपिक की विजेता दीपा मलिक ने रजत पदक जीता था। Deepa Malik shot put javelin throw के साथ साथ तैराकी एवं मोटर रेसलिंग से जुड़ी एक दिव्यांग लड़की हैं। यह सोनीपत हरियाणा से संबंध रखती हैं। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारतीय मंदिरों के प्रवेश द्वार को क्या कहा जाता है? गोपुर, घर, विमान, अंतरिक्ष। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गोपुर। क्या कहा जाता है? गोपुर कहा जाता है। दक्षिण भारतीय मंदिरों के प्रवेश द्वार को गोपुरम कहा जाता है। गोपुरम या गोपुर एक स्मारकीय अट्टालिका होती है। यह एक शिल्प से सुसज्जित एवं दक्षिण भारत के मंदिरों के द्वारा यह एक स्थित होती है। हिंदू मंदिरों में के स्थापत्य का प्रमुख अंग है। यह ऊपर किरीट कलश से शोभामयान होती है। अगला प्रश्न है, भविष्य की पीढ़ियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए क्षमता को धक्का दिए बिना वर्तमान पीढ़ी की जरूरतों को पूरा करने की क्षमता विकसित करना, इस वाक्य से आप क्या समझते हैं? तो कम विकास, सतत विकास, आर्थिक विकास या फिर आर्थिक समृद्धि। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है सतत विकास। ओके, सतत विकास हमारा हो जाएगा। सापेक्ष घनत्व की इकाई क्या है? एक कोई इकाई नहीं है। किलोमीटर क्या है? किलोमीटर है, किलो, वर्ग किलोमीटर है या किलो घन किलोमीटर है। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, इसमें से कोई नहीं। वस्तु की सापेक्ष घनत्व या विशिष्ट घनत्व उसके घनत्व के किसी संदर्भ पदार्थ के घनत्व से भाग होने पर प्राप्त होता है। घनत्व जल के घनत्व के सापेक्ष व्यक्त किया जाता है। सापेक्ष घनत्व की इकाई इकाई रहित मात्रा है। घनत्व का एसआई मात्रक घन मीटर होता है या केजी मीटर घन मीटर होता है, केजी या घन मीटर होता है। अगला है, निम्नलिखित में से दिल्ली के किस लोकप्रिय सुल्तान ने अलाई दरवाजा का निर्माण कराया था? तो फिरोज शाह तुगलक हैं, अलाउद्दीन खिलजी हैं, मोहम्मद बिन तुगलक हैं या बलबन। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है अलाउद्दीन खिलजी। किसने कराया था? अलाउद्दीन खिलजी ने लगभग तेरह सौ तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में लाल बलुआ पत्थर से सामग्री को बनवाया था और खिलजी वंश का शासनकाल 1290 से 1320 ईस्वी तक चला था। अगला प्रश्न देख लेंगे, बर्फ का गलनांक होता है दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह केल्विन, दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह सेंटीग्रेड, दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह फ़ारेनहाइट, दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह रेडियंस। तो इसमें बर्फ का गलनांक कितना होता है? तो बर्फ का गलनांक दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह केल्विन हो जाता है। जबकि बर्फ के लिए जीरो सेंटीग्रेड तापमान सब तापमान है, वही केल्विन में यह दो सौ तिहत्तर केल्विन हो जाता है। इसकी एसआई केल्विन का केल्विन तापमान की एसआई मात्रक है या एसआई इकाई है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे बड़ा झरना है?
योसेमाइट फॉल्स, नूह का झरना, एंजल फॉल्स या भूरा झरना। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही है एंजल फॉल्स। एंजल फॉल्स जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा जलप्रपात है। ये वेनेजुएला दक्षिण अमेरिका देश में ओरिनोको की सहायक नदी केरी क्या है कैराओ नदी के नदी चूरण नदी पर स्थित है। ओके, अगला प्रश्न देख लेते हैं। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद में है? तो ये किस उपनिषद में है? ये मुंडको उपनिषद में मिलेगा। कहाँ? मुंडको उपनिषद में है। ओके, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा हो जाएगा, ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार सिंह किस खेल से जुड़े हैं? तो ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार सिंह किस खेल से संबंधित हैं? तो ये आपको देखना है, बताना है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, कुश्ती। सुशील कुमार जो है ये कुश्ती से संबंधित हो जाते हैं। नर्मदा नदी किस स्थान से निकलती है? तो नर्मदा नदी जो है ये अमरकंटक से निकलती है। कहाँ से? अमरकंटक से निकलती है। यह अनूपपुर जिले विंध्याचल और सतपुड़ा श्रेणियों को पूर्वी संधि स्थल पर स्थित अमरकंटक नर्मदा कुंड से हुआ है। पांचवी सबसे बड़ी नदी है, पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदी है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात आदि राज्यों में बहती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा शहर दुनिया की लौह और इस्पात लौह और इस्पात राजधानी के रूप में जाना जाता है? Pittsburgh, Moscow, Ontario, London. तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा ही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। कौन सा? पिट्सबर्ग। पिट्सबर्ग अमेरिका के पेनिसिल्वेनिया राज्य में स्थित है। पिट्सबर्ग शहर दुनिया की लौह और इस्पात की राजधानी के रूप में जाना जाता है। मास्को रूस की राजधानी है, ओंटारियो अमेरिकी प्रांत है और लंदन ब्रिटेन की राजधानी हो जाती है। भारत में किस नदी पर सबसे ऊंचा झरना पाया जाता है? तो कावेरी, पेरियार, दामोदर, शरावती। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा शरावती नदी। भारत में किस नदी पर सबसे ऊंचा झरना पाया जाता है? तो ये शरावती नदी पर। शरावती नदी कर्नाटक राज्य में बहती है। या भारत के पश्चिमी ओर बहने वाली नदियों में से एक है। या भारत का सबसे ऊंचा झरना क्या है? जोग जलप्रपात। इसे गरसोप्पा या महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं। ओके, पेरियार नदी का उद्गम पश्चिमी घाट की शिवगिरी पहाड़ी से होता है। कावेरी नदी का उद्गम पश्चिमी घाट के पर्वत ब्रह्मगिरी पर्वत से निकलती है। अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकारों में समानता का अधिकार क्या है? तो मौलिक अधिकार में समानता का अधिकार क्या हो जाएगा? कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं। कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं, ये हमारा हो जाएगा। अगला प्रश्न है इकतीस, महाबलीपुरम में प्रसिद्ध समुद्र तट का निर्माण किसने कराया था? तो ये किसने कराया था? ये राज नरसिंह वर्मन सेकंड ने, नरसिंह वर्मन सेकंड ने ये करवाया था। तो देख लेते हैं, जल्दी जल्दी कर लेते हैं।
डैश को धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है। तो डैश धार्मिक को स्वतंत्रता दी गई है केवल अल्पसंख्यक को, केवल बहुमत को, सभी भारतीय नागरिकों को या केवल विशिष्ट समुदाय को। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी सही है, सभी भारतीय समुदाय को, सभी भारतीय समुदाय को धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 25 अंतःकरण व धर्म के प्रचार प्रसार की स्वतंत्रता दी गई है। 26 के अंतर्गत धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता दी गई है। 27 में धर्म प्रचार के लिए करों की से मुक्ति। 28 में शैक्षणिक व संस्थाओं संस्थाओं में धार्मिक स्वतंत्रता व पूजा की स्वतंत्रता दी गई है। 33 में है लाल मिट्टी का लाल रंग किसके कारण होता है? तो ये होता है किसके कारण? तो ये होता है फेरिक ऑक्साइड के कारण। किसके द्वारा? फेरिक ऑक्साइड के कारण ये होता है। ओके, अगला प्रश्न देख लेते हैं। पहली सार्वभौमिक परिषद परिषद कब भरी गई थी? सार्वभौमिक परिषद कब भरी गई थी? तो अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ उनतालीस, अठारह सौ तिरासी या अठारह सौ तिरानवे। तो इसमें हमारा अठारह सौ तिरानवे ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो देख लेते हैं अगला प्रश्न, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो आप लोग इसे लाइक और शेयर अवश्य करते रहिएगा। जितना जल्दी आप लोग लाइक करेंगे और जितना आप इस सेशन को पसंद करेंगे, क्योंकि आगे भी सेशन हम ऐसे ही लाते रहेंगे अगर आप लोगों को ये सेशन पसंद आया तो। अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र में वैकल्पिक कार्यक्रम का अर्थ अर्थ क्या है? तो अर्थशास्त्र में वैकल्पिक कार्यक्रम का अर्थ क्या है? तो ये दीर्घकालिक योजना, लघु अवधि योजना, स्लाइडिंग योजना, वार्षिक योजना। तो इसमें हमारा दीर्घकालिक योजना हो जाएगा। लघु अवधि योजना अल्प समय के लिए, एक वर्ष से कम के लिए, वार्षिक योजना एक साल के लिए, स्लाइडिंग योजना क्या है? स्लाइडिंग योजना आवश्यकता अनुसार समय उद्देश्य बदलते रहते हैं इसमें। अगला प्रश्न देख लेते हैं। नर्तकी की कांस्य प्रतिमा किस मीनार में पाई जाती है? तो कालीबंगा, लोथल, मेडअप, मोहनजोदड़ो। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी सही है। कहाँ है? Option number D Mohenjodaro. Mohenjodaro से खुदाई से प्राप्त हुई थी नर्तकी की प्रतिमा। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत का एक पुरातात्विक स्थल है। सिंधु घाटी सभ्यता में अनेकों अवशेष प्राप्त हुए हैं। इसकी खोज रखाल दास बनर्जी के द्वारा 1922 में की गई थी। किसके द्वारा? रखाल दास बनर्जी के द्वारा की गई थी। शुक्र अपने अक्ष के डैश डैश से डैश डैश तक घूमता है। तो ये उत्तर से पश्चिम, पश्चिम उत्तर दक्षिण, पूर्व पश्चिम या पश्चिम पूर्व। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही है पूर्व से पश्चिम की ओर। शुक्र अपने अक्ष के पूर्व से पश्चिम तक घूमता है। ओके, अगला प्रश्न है धर्मनिरपेक्ष राज्य का अर्थ क्या है? तो धर्म राज्य, धर्म राज्य, धर्मनिरपेक्ष राज्य का अर्थ क्या हो जाएगा? सुरक्षित। क्या हो जाएगा? वो धर्म राज्य क्यों क्या है? वो सुरक्षित है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था में प्रयुक्त प्रणाली कौन सी है? तो इसमें सार्वजनिक क्षेत्र है, पूंजी अर्थ, पूंजी अर्थव्यवस्था है, निजी क्षेत्र है या मिश्रित अर्थव्यवस्था है। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी है मिश्रित अर्थव्यवस्था। समाजवादी अर्थव्यवस्था पूर्णतः सरकार द्वारा संचालित व सरकार का नियंत्रण, पूंजीवादी सरकार का न्यूनतम हस्तक्षेप, निजी व्यक्तियों का नियंत्रण, ये पूंजीवादी होता है।
राज्य का राज्यपाल कौन है? तो राज्य का राज्यपाल कौन है? तो मंत्रिपरिषद, संसद, कैबिनेट या फिर संसदीय समितियां। तो ये होती हैं कौन सी? कैबिनेट होती है। क्या है? कैबिनेट होती है। राज्य का प्रमुख कैबिनेट मंत्री होता है, जिसके सामूहिक रूप से मंत्रिमंडल कहा जाता है। कैबिनेट मंत्रिमंडल विभाग के प्रमुख होते हैं और तथा, तथा राज्य मुख्य शासक, राज्य मुख्य शासक होते हैं। उत्तर हमारा इसमें सी सही हो जाएगा। दुनिया का सबसे सर्वोच्च शिखर है, तो दुनिया का सबसे सर्वोच्च शिखर कौन सा हो जाएगा? तो ये आपको देखना है और बताना है। तो इसमें हमारा कंचनजंगा पर्वत, किलिमंजारो पर्वत, सलाद पर्वत या फिर माउंट एवरेस्ट। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, option number D Mount Everest. दुनिया का सबसे सर्वोच्च शिखर कौन सा है? माउंट एवरेस्ट हमारा सही हो जाएगा। माउंट एवरेस्ट दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, जिसकी ऊंचाई 8848 या 8850 मीटर है। यह नेपाल चीन सीमा पर नेपाल में स्थित पर्वत है। कंचनजंघा विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है। किलिमंजारो ज्वालामुखी चोटी है जो तंजानिया में स्थित हो जाती है। तो आज का सेशन हम यहीं रखेंगे। हमने आज 41 क्वेश्चन आप लोगों को करवा दिए हैं। तो आज का सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है। Thank you, thanks for watching, have a nice day, good day, thank you. बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विनिर्मित करें कि आपके साथ में महिलाएं स्वच्छ, स्वस्थ और सुरक्षित महसूस करें। धन्यवाद।